Hello friends, good evening, welcome to nature is life. Friends, आज की वीडियो का टॉपिक है ये gerbera प्लांट। इसमें मैं आप लोगों से शेयर करूंगी gerbera प्लांट की हम कैसे केयर करें, इन्हें कौन सा fertilizer दें जिससे इनमें बहुत अच्छी blooming हो, ये हेल्दी ग्रोथ करें, लाइट लोकेशन, वाटरिंग और इंसेक्टिसाइड भी मैं आप लोगों से शेयर करूंगी, तो आप वीडियो को फुल वॉच करें। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं कि इस समय मेरे ये gerbera प्लांट की ग्रोथ कितनी ज़्यादा अच्छी हुई है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी ग्रोथ हुई है। और आप इनमें फ्लावर भी देखिए कितने ज़्यादा खूबसूरत से इनमें फ्लावर आए हुए हैं। आप देखिए ये एक, ये दो, ये तीन और ये देखिए ये चार। एक ही प्लांट में ये चार फ्लावर लगे हैं और कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। और देखिए ये एक बर्ड्स, एक ये दो और ये तीन, तीन ये बड़ी बर्ड्स हैं जो तीन से चार दिन में खिल जाएगी। तो ये बहुत अच्छी blooming कर रहे हैं और इनके साथ ही इनमें अभी छोटी-छोटी बहुत सारी बर्ड्स हैं। ये देखिए एक ये, एक यहाँ पे देखिए ये दो बर्ड्स और ये यहाँ पे भी है। इनकी इतनी ज़्यादा लीव्स हो गई है ना कि मैं आपको अच्छे से दिखा नहीं पा रही हूँ। ये देखिए एक बर्ड्स ये, तो इनमें कंटिन्यू न्यू बर्ड्स बनते ही जा रही है और बहुत ज़्यादा अच्छे से ये फ्लावरिंग कर रहा है। इनकी एक फ्लावर जो है ये दस से पंद्रह दिन तक चल जाते हैं, तो कुछ ही दिन में ये प्लांट जो है ये पूरा फ्लावर से भर जाएगा, क्योंकि अभी ये तीन फ्लावर खिल जाएंगे तो एक ही प्लांट में जब इतने बड़े-बड़े सेवन फ्लावर रहेंगे तो ये कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा, आप इमेजिन कर सकते हैं। और आप इनकी लीव्स की ग्रोथ भी देखिए कितनी ज़्यादा ये लस ग्रीन है, कितनी हेल्दी ग्रोथ हो रही है इनमें। और ये देखिए ये प्लांट कितना ज़्यादा हेल्दी है और इसी प्लांट्स के पप्स लेके मैंने इसे डिवाइड करके यहाँ पे लगाया था। अब ये प्लांट भी देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। तो इस पर एक फ्लावर ये है, एक बर्ड्स ये है, तो ये बर्ड्स भी कुछ दिन में खिल जाएगी। इस, इसके साथ ही ये वन टू थ्री और ये फोर, फोर फ्लावर इसके स्पैंड हो चुके हैं जिसकी मैंने डेड हेडिंग कर दी है। तो इनमें कंटिन्यू फ्लावर आते ही जा रहे हैं। तो इस छोटे से पफ्स ने कितनी ज़्यादा अच्छी ग्रोथ कर ली है कि इसने पूरे पॉट को कवर कर लिया है। और अभी देखिए यहाँ पे भी ये न्यू बर्ड्स बन रही है और यहाँ पे भी देखिए ये बर्ड्स बन रही है। तो इस समय मेरे प्लांट की ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो रही है। कुछ टाइम पहले मैंने आपसे शेयर किया था कि मेरे gerbera में जो फ्लावर आ रहे थे वो काफ़ी छोटे साइज़ के आ रहे थे, हेल्दी फ्लावर नहीं आ रहे थे। और अब देखिए इनकी ग्रोथ कितनी ज़्यादा अच्छी हो गई है। तो फ्रेंड्स, मैंने इनमें हर पंद्रह दिन में दो बार मस्टर्ड केक का लिक्विड fertilizer दिया है। और उसके बाद देखिए इसकी ग्रोथ कितनी ज़बरदस्त हो रही है, इसकी लीव्स भी कितनी ज़्यादा हेल्दी है। फ्रेंड्स, आप जानती हैं कि मैं अपने प्लांट की बिल्कुल भी केयर नहीं कर पाती हूँ, तो भी मेरे प्लांट्स ये बहुत अच्छे चल रहे हैं। और देखिए इसी पॉट में ये जो है ये मैक्सिकन पिटूनिया का प्लांट ग्रो हो गया है। तो मैं यहाँ से इसे ट्रांसप्लांट कर दूँगी, क्योंकि मैक्सिकन पिटूनिया की रूट बहुत ज़्यादा फैलती है, बहुत ही ज़्यादा फैल जाती है, फिर इसके कारण ये gerbera प्लांट अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाएगा। तो अब तो ये पिटूनिया का सीज़न आ रहा है, तो मैं इसे यहाँ से निकाल के ट्रांसप्लांट कर दूँगी।
अब फ्रेंड्स लोकेशन की बात करें तो मैं अपने प्लांट्स को हमेशा फुल सन में ही रखती हूँ। जब तक बहुत ज़्यादा तेज़ धूप ना हो जाए, यानी अप्रैल के मंथ में बहुत तेज़ धूप होती है तो मैं मार्च तक तो इसे फुल सन में ही रखती हूँ और ये मेरे प्लांट फुल सन में ही बहुत अच्छे चलते हैं। आप फ्लावरिंग तो इनकी देख ही रहे हैं कि कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, कितनी ज़्यादा इनमें न्यू न्यू बर्ड्स आ रही है। तो मैं इसे फुल सन में रखती हूँ तो आप भी इन्हें फुल सन में ही प्लेस करें। वैसे तो इसे सेमी सेड का प्लांट कहा जाता है, पर मैंने देखा है कि मेरे प्लांट्स जो हैं ये फुल सन में ही अच्छे चलते हैं। ऐसे में ही इनकी अच्छे से फ्लावरिंग होती है। फिर मैं अप्रैल के बाद इन्हें जो है ग्रीन नेट के नीचे शिफ्ट कर देती हूँ या फिर प्लांट के झुंड के बीच में रख देती हूँ, ताकि जो इसके आसपास है वो नमी बनी रहे, ठंडक बनी रहे। तो ये समर सीजन में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और इनका एक फ्लावर जो है वो 10 से 15 दिन तक चल जाता है। यही कारण है कि इनके फ्लावर काफ़ी टाइम तक भरे भरे से लगते हैं। तो काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग फ्लावर है, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। gerbera की कई सारी वैरायटीज़ आती है, तो इनमें हाइट के हिसाब से बात करें तो एक काफ़ी शॉर्ट्स वैरायटी आती है जिसके फ्लावर की स्पाइक्स इतनी ज़्यादा लंबी नहीं होती है। और ये जो मेरा प्लांट है ये मीडियम हाइट का है और एक इसकी टॉल वैरायटी आती है जिसकी स्पाइक काफ़ी लंबी होती है और काफ़ी ऊपर जाके फ्लावर खिलते हैं। तो मुझे इसकी ये वाली वैरायटी बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन इस समय नर्सरियों में ये वाली वैरायटी नहीं मिल रही। मैंने काफ़ी टाइम सर्च किया क्योंकि इनके फ्लावर काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलते हैं, बहुत ब्यूटीफुल लगते हैं। तो मैं इसके और कलर ऐड करना चाह रही थी, लेकिन मैं काफ़ी दो साल से सर्च कर रही हूँ, लेकिन मुझे gerbera की ये वाली वैरायटी नहीं मिल रही है। आजकल इनकी टॉल वैरायटी ही ज़्यादा आ रही है, पर मुझे वो ज़्यादा पसंद नहीं है क्योंकि काफ़ी हाइट पे जाके फ्लावर खिलते हैं और फ्लावर का साइज़ भी इतना ज़्यादा बड़ा नहीं होता है। लेकिन ये काफ़ी सारे कलर्स में आते हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे कलर्स होते हैं। ये bi colour, tri colour, single colour में भी मिलते हैं। तो आप gerbera के प्लांट को अभी भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स ये परमानेंट प्लांट है। ये मेरा जो प्लांट है ये लगभग फोर ईयर हो गया है। I think ये फोर ईयर से भी ज़्यादा हो गया है, तब से ये प्लांट मेरे गार्डन में बना हुआ है। और मैंने इसे डिवाइड करके भी आपने देखा ही है कि मैं इसे न्यू प्लांट बना चुकी हूँ। तो आप चाहें इसकी रूट डिवाइडिंग की मेथड देखना चाहें तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूँगी, तो आप वहाँ से भी आप उसकी वीडियो देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम इसे रूट डिवाइडिंग से एक प्लांट से कई सारे प्लांट बना सकते हैं और ये एक परमानेंट प्लांट है जो थोड़ी सी केयर करने पर सालों साल हमारे गार्डन में बना रहता है। तो आप इसे अपने गार्डन में ज़रूर जगह दीजिए। और देखिए फ्रेंड्स ये हनी बी कैसे इनके फूलों का मज़ा ले रही है, क्या मस्त इन पे मंडरा रही है।
तो फ्रेंड्स, अब fertilizer की बात करें तो मैंने विंटर सीज़न में तो दो बार इस पर मस्टर्ड केक का लिक्विड fertilizer अप्लाई किया था, लेकिन अब हमारे यहाँ धूप काफ़ी ज़्यादा तेज़ होने लगी है तो अब मैं इसे मस्टर्ड केक नहीं दूंगी, बल्कि मैं इनमें गोबर की खाद का लिक्विड fertilizer बनाकर दूंगी, क्योंकि गोबर की खाद का जो लिक्विड fertilizer है वो हमारे प्लांट्स को बर्न भी नहीं करता है और उसका रिज़ल्ट हमें बहुत ज़्यादा जल्दी देखने के लिए मिलता है। तीन से चार दिन में ही हमें अपने प्लांट पे fertilizer का असर दिखने लगता है। तो अब मैं यही fertilizer अपने प्लांट में हर आठ से दस दिन में दूंगी। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब धूप बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाए, जब गर्म हवाएं चलने लगती है, तो हमें इस प्लांट को गर्म हवाओं से बचाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि प्लांट जितना ज़्यादा तेज़ धूप से ख़राब नहीं होता है, उससे कहीं ज़्यादा वो गर्म हवाओं से ख़राब होता है। तो फिर आप इसे एक तो ग्रीन नेट के नीचे शिफ्ट कर दीजिए, और आप यदि ग्रीन नेट नहीं लगा पा रहे हैं तब आप इसे प्लांट के झुंड के बीच में रख दीजिए। मतलब इस प्लांट के आसपास आप काफ़ी सारे प्लांट रख दीजिए और कोशिश करिए कि जो इससे हाइट में बड़े हों ऐसे प्लांट रखिए। तो उसके कारण क्या होगा कि इसके आसपास जो है ह्यूमिडिटी बनी रहेगी और ये प्लांट गर्म हवाओं से बचा रहेगा। तो आप समर में ये केयर कर लेते हैं तो फिर ये प्लांट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और वाटरिंग की बात करें तो फ्रेंड्स, आप इसकी सॉइल में हल्का सा मॉइस्चर बना के रखें। इसकी सॉइल एकदम ड्राई नहीं होनी चाहिए। जैसे मैं आपको दिखाती हूँ, मेरे जो ये पॉट की सॉइल ये आप देख रहे हैं, ये हल्की सी सॉइल है, बहुत ज़्यादा गीली भी नहीं है लेकिन एकदम ड्राई भी नहीं है। तो आप इस पर हल्का सा मॉइस्चर बना के रखें, क्योंकि जब इसकी सॉइल एकदम ड्राई हो जाती है तो जो ये फ्लावर है ना, इसकी स्पाइक जो है वो ड्राई होके टूट जाती है। तो ये ऐसे नीचे से जो है ना ये स्पाइक टूट जाती है, फिर पूरा फ्लावर ही ख़राब हो जाता है। इसलिए आप हल्की सी नमी बना के रखें, नहीं तो फिर इतने अच्छे फ्लावर आने का भी कोई मतलब नहीं निकलता है। तो फ्रेंड्स, इन्हीं सभी बातों का ध्यान रखिए तो आपका gerbera सालों साल चलते रहेगा। और फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो रही थी तो मैं इसके नेक्स्ट पार्ट में इसके लिए होममेड fertilizer और होममेड इंसेक्टिसाइड शेयर करूंगी, जो आपके gerbera plant के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।